हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech चैनल के माध्यम से जितने भी EPS 95 pensioners है सबका इस नए और लेटेस्ट वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ईपीएफ मेंबर्स की न्यूनतम pension रकम बढ़ाने पर चर्चा जो चल रही है, चर्चा जो हो रही है वो epfo के द्वारा epfo से जो मांगे किया है ट्रेड यूनियन की तरफ से, उसी पे हम पूरा देखेंगे और समझेंगे, जानेंगे और ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि EPS 95 पेंशनरों के pension कब तक बढ़ सकता है और सरकार की क्या योजनाएं हैं, क्या रणनीति है, epfo क्या बोल रहा है, ये सारी के सारी जानकारी आज हम इस वीडियो के माध्यम से आप सबको प्रोवाइड कराएंगे, आप सबके साथ में साझा करेंगे। तो बिल्कुल वीडियो में बने रहें शुरू से लेकर लास्ट तक, वीडियो को स्किप ना करें। और हाँ, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा ये आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ईपीएफ मेंबर्स की न्यूनतम pension रकम बढ़ाने पे जो चर्चा होने वाली है, इसे एक न्यूज़पेपर ने कवर किया है। तो न्यूज़पेपर में लिखा गया है कि epfo मेंबर्स के लिए राहत की खबर है। पीएफ खाता धारकों के न्यूनतम pension की राशि में जल्द बढ़ोतरी हो सकती है। सूत्रों का कहना है कि इस बार सरकार न्यूनतम pension को बढ़ाने के मूड में नजर आ रही है। इस मुद्दे पर ट्रेड यूनियनों के बीच बातचीत जारी है। ट्रेड यूनियनों ने मौजूदा न्यूनतम pension को बढ़ाकर एक हज़ार रुपये से छः हज़ार रुपये तक करने की मांग की है। सरकार शायद इससे इतना ज़्यादा बढ़ोतरी न करे, मगर बढ़ोतरी होगी, इसके आसार नज़र आ रहे हैं। इस मामले की जानकारी रखने के लिए रखने वाले एक सरकारी अधिकारी का कहना है कि सीबीटी न्यूनतम pension में एक हज़ार से दो हज़ार रुपये की बढ़ोतरी कर सकता है, यानी न्यूनतम pension को एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार या तीन हज़ार रुपये करने का फैसला कर सकता है। तो दोस्तों ये जो खबर आपको समझ में आ रही है, जो निकल के सामने आ रही है कि ट्रेड यूनियन की तरफ से जो सरकार से EPS 95 पेंशनरों के pension बढ़ोतरी की मांग रखी गई है वो है एक हज़ार रुपये से बढ़ा के छः हज़ार रुपये तक किया जाए। लेकिन ये जो सीबीटी की बैठक होने वाली है, जिससे खास तरीके से यह मालूम पड़ता है कि सीबीटी की बैठक के बाद जो न्यूनतम pension में जो वृद्धि होनी है वो शायद कि एक हज़ार से दो हज़ार रुपये तक बढ़ोतरी हो सकती है। यानी न्यूनतम pension को एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर दो हज़ार रुपये या उससे ज़्यादा तीन हज़ार रुपये करने का फैसला किया जा सकता है। लेकिन अभी तक सीबीटी की बैठक हुई नहीं है, तो ये सिर्फ हम अनुमान लगा सकते हैं, कोई पुख्ता प्रमाण या सबूत के साथ में नहीं बोल सकते हैं।
यानी न्यूनतम pension को एक हज़ार रुपये से बढ़ा के दो या तीन हज़ार रुपये तक किया जा सकता है। श्रम मंत्रालय से हरी झंडी मिलने के बाद सीबीटी इस पर फैसला लेने में देरी नहीं करेगा। गौरतलब है कि सीबीटी ने 2020-21 के लिए सदस्यों के खाते में पीएफ जमा राशि पर आठ दशमलव पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर देने का सिफारिश की थी। वित्त मंत्रालय के हाल ही में इस प्रस्ताव को मंजूरी भी दे दी है। तो मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि वित्त मंत्रालय की तरफ से अगर जितने भी EPS 95 pensioners हैं उनके pension में बढ़ोतरी को लेके एक हरी झंडी अगर मिल जाती है तो अगले जो सीबीटी की मीटिंग होने वाली है, बैठक होने वाली है, उसमें देरी नहीं होगा और आपको बहुत ही जल्द EPS 95 पेंशनरों को pension की रकम यानी कि उन्हें जो pension में बढ़ोतरी हुई उसकी जो रकम होगी वो उन्हें मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि सीबीटी की जो अगली मीटिंग है, बैठक है, वो शायद की बहुत ही जल्द होने वाली है। 16 तारीख को पहले होने वाली थी, लेकिन अब शायद डिले होकर 26 तारीख कर दिया गया है। तो अब जब भी मीटिंग सीबीटी की अगली मीटिंग होगी तो अभी तो ट्रेड यूनियन ने जो अपना डिमांड रखा है, तो पहले ट्रेड यूनियन का जो डिमांड है उसे देख लिया जाए कि हो सकता है कि शायद ट्रेड यूनियन की जो डिमांड है उसे सरकार मान ले और जो न्यूनतम pension एक हज़ार रुपये है उसे बढ़ा के छः हज़ार रुपये कर दे। और साथ में अगर नहीं भी मानती है तो यहाँ पे epfo के द्वारा यह बात जानकारी कहा गया है, रखा गया है कि सीबीटी की अगर मीटिंग होती है तो वहाँ पे जो न्यूनतम pension एक हज़ार रुपये है तो उससे बढ़ा के दो हज़ार या तीन हज़ार रुपये तक किया जा सकता है। तो दोस्तों देखना होगा कि जब भी सीबीटी की अगली मीटिंग होए, बैठक होए, उसमें क्या सामने निकल के आता है। तो जब भी सीबीटी की बैठक होगी उसका खबर सबसे पहले मेरे Omy Tech चैनल के माध्यम से आप लोगों को प्रोवाइड करा दी जाएगी। दोस्तों आखिरी बार फिर से मैं आपसे बोल रहा हूँ, प्लीज़ अगर अभी तक आपने हमारे Omy Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी प्रकार से लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और मुझे ये भी कमेंट में आप बताएं कि मैं जो वीडियो बना के आप लोगों तक देता हूँ वो वीडियो आपको समझ में आता है कि नहीं आता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ चैनल में ज़रूर कमेंट करें एक बार वीडियो पे, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।